नमस्कार दोस्तों, ultimate health and home remedies channel में आप लोगों का स्वागत है। वजन कम करने के लिए प्रोटीन का इस्तेमाल करना क्यों ज़रूरी है? दोस्तों ये वीडियो बहुत ज़्यादा शानदार है और बहुत ज़्यादा अच्छा है। अगर आप लोगों को भी अच्छा लगे तो इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि आप लोगों को पता चलेगा कि प्रोटीन आप लोगों की लाइफ में कितना इंपॉर्टेंट है। और उनके लिए जो कि ओबेसिटी के शिकार हैं, जिनको भूख बहुत अधिक लगती है, वो प्रोटीन का सेवन क्यों करें अपनी लाइफ के अंदर। तो चलिए बात करते हैं प्रोटीन के बारे में। प्रोटीन शरीर के लिए एक बहुत अच्छा स्रोत है। वजन कम करने करके आपको एक ऐसी गुड लुकिंग शेप देता है जो आपको और दूसरों को अच्छी लगती है। यदि आप अपनी डाइट में प्रोटीन की मात्रा को बढ़ाते हैं तो आपका मेटाबॉलिज्म तेज होने लगता है, भूख नियंत्रित रहने लग जाती है और बहुत से हार्मोन जो कि वजन को बढ़ाने लग जाते हैं नियंत्रित होने लग जाते हैं। तो प्रोटीन का होना आप लोगों की डाइट में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है उनके लिए जो कि ओबेसिटी के शिकार हैं। दोस्तों मैं ये नहीं कह रहा कि आप लोगों को कार्ब्स नहीं लेने हैं, ध्यान रखिएगा कार्ब्स आप लोगों को कम लेने हैं, प्रोटीन की मात्रा आप लोगों को सही लेनी है, बस इतना सा याद रखिएगा, क्योंकि कार्ब्स नहीं लेने से भी आप लोगों को लॉस हो सकते हैं। लेकिन प्रोटीन क्या है और प्रोटीन जो है वो इतना इंपॉर्टेंट क्यों है ओबेसिटी के लोगों के लिए, कैसे आप लोगों का वजन कम करने में प्रोटीन हेल्प करता है, तो चलिए बात करते हैं। <clears throat> प्रोटीन बहुत अधिक तक मदद करता है वजन को कम करने में और पेट के साइड की चर्बी, जिसे वाइट फैट भी कहा जाता है, विसरल फैट या सबक्यूटेनियस फैट भी कहते हैं, को कम करने में बहुत अधिक मदद करता है। चलिए जानते हैं प्रोटीन किस तरीके से आपका वजन कम करता है विज्ञान के तरीके से। प्रोटीन के इस्तेमाल से वजन को बढ़ाने वाले हार्मोन्स नियंत्रित रहने लग जाते हैं। आपके वजन का बढ़ना आपके दिमाग के एक हिस्से से नियंत्रित होता है जिसको हाइपोथैलेमस कहते हैं। बहुत सारे सिग्नल दिमाग से निकलते हैं। इसके लिए आपको कब और कितना खाना खाना है, आपके लिए सबसे बड़ा सिग्नल वह होता है कि जब आप खाना खाते हैं तो आपका ज़्यादा ज़्यादा ना खा पाएँ, आपका पेट थोड़े से खाने से भरा हुआ महसूस हो, आपका दिमाग जो है वो सिग्नल सेंड करे हाई हाइपोथैलेमस के ज़रिए, ताकि आप लोग जो है उस खाने को ज़्यादा ना खा पाएँ और अपना पेट जो है वो भरा हुआ महसूस करें। तो ये सब क्रियाएं करने के लिए आप लोगों का हाइपोथैलेमस जो है वो एक्टिव क्यों रहे, उसके लिए प्रोटीन आप लोगों को ज़्यादा खाना ज़रूरी होता है। अब इस डायग्राम से हम लोग समझते हैं। देखिए घ्रेलिन एक ऐसा हार्मोन है जो कि हंगर हार्मोन जिसको हम लोग बोलते हैं, एपेटाइट जो है वो स्ट्रॉन्ग बनने लग जाता है यदि सी सी के, जी एल पी वन और पी वाई वाई हार्मोन जो है वो डाउन हो जाते हैं। लेकिन स्टमक जो है यानी पेट आपका भरा हुआ कब महसूस होता है, जब G L P one, P Y Y और सी सी के हार्मोन बढ़े हुए होते हैं और घ्रेलिन हार्मोन और एपेटाइट हार्मोन जो है वो डाउन रहते हैं। तो ये कैसे होता है, जी एल पी वन और पी वाई वाई हार्मोन कैसे बढ़ते हैं, ये देखिए।
यदि आप प्रोटीन की मात्रा अपनी डाइट में बढ़ाने, बढ़ा लेते हैं तो ऐसा हो सकता है कि आपका पेट आपको थोड़े से खाने से भरा हुआ महसूस हो। प्रोटीन के इस्तेमाल से आपकी ये हार्मोन G L P one, peptide Y Y और कोलेस्ट्रॉल कोविनिन बढ़ते हैं, जबकि घ्रेलिन हार्मोन का स्तर गिरता है। जैसे मैंने कहा सी सी के हार्मोन बढ़ने लगता है अगर आप लोग प्रोटीन का इस्तेमाल बढ़ाते हैं तो। यदि आप कार्बोहाइड्रेट और फैट की मात्रा कम करके प्रोटीन की मात्रा को बढ़ाते हैं तो भूख को संतुष्ट करने वाले हार्मोन बढ़ने लगते हैं और भूख वाला हार्मोन घटने लगता है, यानी घ्रेलिन जो है वो घटने लगता है और आप लोगों की भूख जो है वो कम होने लगती है। अब बात करते हैं दूसरे नंबर की कि प्रोटीन क्या क्यों ज़रूरी है, क्योंकि ये आप लोगों का जो हार्मोन है वो तो बढ़ाता ही है। जैसे कि देखिए पेप्टाइड वाई वाई है, जी एल पी है और सी सी के हार्मोन जो है वो बढ़ने लगता है। तो दूसरा एडवांटेज है आप लोगों के लिए कि प्रोटीन के इस्तेमाल से कैलोरी जलने लगती है। कैसे कैलोरी जलने लगती है प्रोटीन के इस्तेमाल से? जब आप प्रोटीन का इस्तेमाल करते हैं तो आपके खाने को पचाने और मेटाबोलाइज करने में आपका प्रोटीन के इस्तेमाल से आपके शरीर की कैलोरी शरीर को बर्न करने लग जाती है, कैलोरी को बर्न करने लग जाती है। कहने का मतलब है इसको थर्मिक इफेक्ट कहते हैं। कहने का मतलब है जब आप लोग प्रोटीन की मात्रा अधिक लेते हैं तो जो आप लोगों के शरीर में कैलोरी है, सिस्टम को मेटाबोलाइज करने के लिए, सिस्टम में ऊर्जा काम करने के लिए, ऊर्जा लेने के लिए अपने आप ही वो कैलोरी जो है वो जलने लगती है और ऊर्जा आप लोगों के शरीर में बनने लगती है। प्रोटीन के अंदर थर्मिक इफेक्ट 20 से 30 परसेंट का पाया जाता है और कार्बोहाइड्रेट की तुलना में और फैट के मुकाबले इसमें जो है वही 20 से 30 परसेंट जो है थर्मिक इफेक्ट ज़्यादा होता है। तो आप लोग देख सकते हैं कि thermic effect of food protein में 20 से 35 परसेंट होता है, कार्ब्स के अंदर 5 से 10 परसेंट होता है और फैट में 0 से 5 परसेंट होता है। अगर आप लोग गुड फैट खाते हैं, कार्ब्स अच्छा खाते हैं और प्रोटीन 20 से पैंतीस परसेंट तक अगर आप लोग लेते हैं तो आप लोगों का थर्मिक इफेक्ट बढ़ने लगता है, जिससे आप लोगों की जो कैलोरी है वो बर्न अंदर ही होने लगती है, आप लोगों को एक्सरसाइज करने की ज़रूरत नहीं रहती। तीसरा है प्रोटीन के इस्तेमाल से बाकी समय में भी आपकी कैलोरी जलने लगती है। कैसे? थर्मिक इफेक्ट के कारण और बाकी अन्य कारणों से उच्च मात्रा में लिए गए प्रोटीन से आपका मेटाबॉलिज्म तेज होने लगता है। इससे आपकी एक्स्ट्रा कैलोरी जब आप सोते हैं उस समय में भी जलने लगती है। सौ से अस्सी से सौ प्रतिशत कैलोरी आप लोगों की सोते वक्त ही जलने लगती है। तो अगर आप लोग प्रोटीन का इस्तेमाल करते हैं तो जब आप लोग सोते हैं तब भी आप लोगों का जो कैलोरी सिस्टम है वो बर्न होता रहता है। प्रोटीन के इस्तेमाल से आपकी कैलोरी लेने की जो चाहत है वो कम हो जाती है, यानी कि जिन लोगों को भूख बहुत अधिक लगती है वो जो है वो कम होने लगती है। प्रोटीन आपकी भूख को कम करने लगता है, जिसके कारण अपने आप ही अपनी कैलोरी की मात्रा कम होने लगती है। इसीलिए आपको कैलोरी को काउंट करने की ज़रूरत नहीं है, वह अपने आप ही कम हो जाएगी यदि आप लोग प्रोटीन बढ़ा लेते हैं तो। पांचवी टिप है प्रोटीन के बारे में। प्रोटीन के इस्तेमाल से आपकी भूख शांत होती है, जिससे आप देर रात खाने से बच सकते हैं। प्रोटीन का सबसे बड़ा कारण होता है अत्यधिक भूख लगना। इसीलिए बहुत से लोगों के डाइट प्लान तब फेल हो जाते हैं जब भूख सहन नहीं हो पाती और अत्यधिक वजन तब बढ़ने लगता है जब रात में खाना खाने के बाद में भी भूख लगने लगती है। कहने का मतलब है यदि खाना खाने के बाद में भी आप लोगों को भूख लगती है तो आप लोगों का घ्रेलिन हार्मोन बहुत अधिक तेज़ गति से बढ़ने बढ़ रहा है और ये तभी शांत होगा जब आप लोगों के खाने में प्रोटीन होगा। तो कम से कम आप लोग 21 दिन तक कंटिन्यू 33% अपने खाने में प्रोटीन को बढ़ा लीजिए और अपना जो डाइट रूटीन है उसे चेंज कर लीजिए। प्रोटीन को बढ़ाने से आप लोगों की जो एक्स्ट्रा कैलोरीज हैं, जो आप लोग रात में खाना खाने के बाद में भी कुछ खाना खा लेते हैं, उससे बच जाएंगे। छठे नंबर पर आता है प्रोटीन के इस्तेमाल से आपके कैलोरी लेने की मात्रा में कमी आती है और कैलोरी बर्न ज़्यादा होती है। अब ये देखिए कि कैलोरी इन और कैलोरी आउट, कैलोरी आउट ज़्यादा होने लग जाएगी और कैलोरी इन कम होने लग जाएगी, तो ऑटोमेटिकली आप लोग जो ओबेसिटी के जो शिकार हैं, मोटापे के जो शिकार हैं, वो कम होने लग जाएगा। कहने का मतलब है कि प्रोटीन के इस्तेमाल से आपकी कैलोरी ग्रहण का कारण कम हो जाती है और कैलोरी जलना ज़्यादा हो जाती है। यानी कि जब आप लोग कुछ खाते हैं तो वो कम खाएंगे, लेकिन जलेंगे, आप लोगों की जो कैलोरी सिस्टम होगा, जो फैट होगा, वो कार्बोहाइड्रेट के रूप में काम आ जाएगा। कैलोरी के प्रतिशत में यदि 30% प्रोटीन अधिक मात्रा में बढ़ा लिया जाए तो 12 हफ्तों में बिना कुछ किए 11 पौंड वजन आप लोग कम कर सकते हैं। जो लोग डाइट में ज़्यादा प्रोटीन का इस्तेमाल करते हैं उनका बेली फैट और हार्मफुल फैट कम होने लगता है। नंबर सेवन पर आता है वज़न कम होने के साथ साथ आपको मेटाबॉलिक रेट और मसल्स मास में गिरावट आती है। कहने का मतलब है, ये बात बहुत ज़्यादा समझने लायक है कि आप लोगों का जो मसल्स मास है वो कम नहीं होना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं S double I T training करते हैं जिसके ज़रिए वो अपना मसल्स मास भी कम कर लेते हैं। तो अपने वेट को कम करने के लिए आप लोगों को समझने की ज़रूरत है, ना कि आप लोगों को इतनी जी तोड़ मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। आप लोगों को सिर्फ समझने की ज़रूरत है कि आप लोगों को कैसे आप लोगों का वेट जो है वो कंटिन्यूटी में कम करना है। धीरे धीरे करके अपने आप ही कम हो जाता है। लेकिन समझने वाला बात यही होता है कि बहुत सारे लोग जो हैं डबल I T training करके जो मसल्स मास है उसे भी लॉस कर लेते हैं और बहुत ज़्यादा टायर्डनेस फील करने लग जाते हैं। जब वज़न कम होता है तो उसके साथ साथ विसरल फैट और सबक्यूटेनियस फैट और मसल्स मास भी कम होते हैं, साथ ही साथ आपके मेटाबॉलिक रेट भी गिरने लगती है। इसीलिए सबसे अच्छा यही रहता है कि प्रोटीन के साथ साथ आप एक्सरसाइज भी करें ताकि आप लोगों का मसल्स मास ठीक रहे। धन्यवाद।